हेलो दोस्तों, देखिए दोस्तों आज का प्रश्न बहुत ही खास है जो आपके एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। देखिए दोस्तों, अगर ऐसे प्रश्न आपको सॉल्व करने हैं तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना होगा। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला, देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर पहले में क्या दिया है, यदि p बराबर सात और y बराबर सात दिया है तथा ओ एन बराबर पैंसठ दिया हो तो एल आर बराबर क्या होगा, यही हमें ज्ञात करना है। देखिए दोस्तों चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इन्हीं में से एक ऑप्शन हमें सेलेक्ट करना है। देखिए दोस्तों P बराबर सात कैसे दिया है, यही हमें सॉल्व करना है। देखिए दोस्तों आपको पता होगा कि ए बी सी डी में कितने अक्षर होते हैं, छब्बीस अक्षर होते हैं, ठीक है। कितने होते हैं, छब्बीस अक्षर होते हैं, ठीक है। उसमें ए, ठीक है, ए एक स्थान पड़ता है, क्या एक ए स्थान पड़ता है, और जेड छब्बीस स्थान पड़ता है, क्या छब्बीस स्थान पड़ता है। उसी तरह से पी, पी किस स्थान पड़ेगा, यानी कि पी किस नंबर पड़ेगा, वो सोलह नंबर पड़ेगा, ठीक है। ए बी सी डी में पी सोलह नंबर पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए पी बराबर कितना होता है, सोलह होता है ना, कितना होता है, सोलह। देखिए हम क्या कर सकते हैं, वन प्लस सिक्स इस तरह से कर लेंगे और इसे जोड़ लेंगे तो कितना आ जाएगा, सेवन आ जाएगा। देखिए सेवन आ गया हमारा। देखिए इसमें क्या किया, P, P का मान निकाला, यानी कि P किस स्थान पे पड़ता है, सोलह स्थान पड़ता है, ठीक है। और इसके बीच क्या कर दिया, प्लस कर दिया, तो हमारी संख्या सात आ गई, ठीक है। अब उसी प्रकार हम y का भी ज्ञात करेंगे। देखिए दोस्तों y A B C D में किस नंबर पड़ता है, y हमारा किस नंबर पड़ता है, पच्चीस नंबर पड़ता है, किस, पच्चीस नंबर पर, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, पच्चीस, पच्चीस के बीच में हम प्लस कर देंगे, यानी कि दो प्लस पाँच कर देंगे तो कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा। कितना आ जाएगा, सात। देखिए यहाँ पर भी दिया हुआ है सात, ठीक है। तो हमारा आ गया सात, यानी कि दो कंसेप्ट क्लियर हो गए, ठीक है। अब हमें तीसरा को क्लियर करना है, तो चलिए तीसरे को क्लियर करते हैं। देखिए तीसरे को कैसे करेंगे, देखिए ओ एन बराबर पैंसठ दिया है, ठीक है। तो ओ, ठीक है, ओ किस स्थान पड़ता है, वो हमारा पड़ता है पंद्रह। किस स्थान पे, वो हमारा पड़ता है पंद्रह स्थान पर, ठीक है, पंद्रह स्थान पर पड़ता है। और एन किस स्थान पर पड़ता है, वो पड़ता है चौदह, ठीक है, वो पड़ता है चौदह। इस तरह से हम कर लेंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे, इनके बीच प्लस कर देंगे, यानी कि वन प्लस फाइव करेंगे कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा, ठीक है, छः आ जाएगा। और देखिए वन प्लस फोर करेंगे तो कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, यानी कि देखिए पैंसठ आ गया, ठीक है। हमने क्या किया, इन दोनों इन दोनों अक्षर को संख्या में कन्वर्ट किया, ठीक है, और इनके बीच प्लस, ठीक है, इनके बीच प्लस कर दिया, ठीक है, तो हमारी संख्या आ गई। देखिए ओ पंद्रह स्थान पर पड़ता है तो हमने क्या किया, वन प्लस पाँच कर दिया तो कितना गया, छः आ गया। और फिर एन चौदह स्थान पर पड़ता है तो वन प्लस फोर कर दिया तो पाँच आ गया, ठीक है। तो यानी कि पैंसठ हमारा आ गया, ठीक है। अब उसी तरह इसे भी ज्ञात करेंगे एल आर को, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इसे सॉल्व करते हैं। कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए यल किस नंबर पर पड़ता है, यल हमारा बारह, किस बारह, ठीक है, बारह संख्या पर पड़ता है। उसके बाद देखिए आर किस स्थान पर पड़ता है, आर हमारा पड़ता है अट्ठारह, ठीक है। तो इसे क्या करेंगे, इन दोनों इन दोनों को, ठीक है, इन दोनों को हम कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए वन प्लस दो कर देंगे, वन प्लस दो करेंगे कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, ठीक है। ए एल बराबर, एल बराबर करेंगे वन प्लस दो बराबर तीन, ठीक है। अब क्या करेंगे, आर बराबर वन प्लस आठ बराबर कितना हो जाएगा, नौ, कितना हो जाएगा, नौ, यानी कि कितना आ जाएगा, एल आर बराबर उनतालीस, कितना आ जाएगा, उनतालीस। देखिए किस ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर हमारा सी सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों हमने आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझाया। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना। तो चलिए दोस्तों चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दूसरे में क्या दिया है, यदि जी ओ बराबर बत्तीस और एस एच ई बराबर उनचास तो एस ओ एम ई का कोड क्या होगा। देखिए दोस्तों क्या हमें ज्ञात करना है, एस ओ एम ई का कोड, ठीक है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इन्हीं में से एक ऑप्शन हमें सेलेक्ट करना है, ठीक है। और इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए ये प्रश्न भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है जो आपके एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है और पूछा भी जा सकता है। तो देखिए दोस्तों इसे कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए जी ओ बराबर बत्तीस दिया है, आपको पता होगा कि ए बी सी डी में छब्बीस अक्षर होते हैं, ठीक है। कितने होते हैं, छब्बीस, और ए एक नंबर पड़ता है, ठीक है, और जेड छब्बीस नंबर पड़ता है, कितने, छब्बीस नंबर पर। उसी प्रकार हम क्या करेंगे, देखिए तो जी जी ए बी सी डी में जी किस नंबर पड़ता है, सेवन, जी सेवन नंबर पड़ता है, ठीक है, और ओ पंद्रह नंबर पड़ता है, ओ पंद्रह नंबर पर। तो अगर हम इसे जोड़ लेंगे आपस में तो कितना हो जाएगा, बाईस हो जाएगा, ठीक है, कितना हो जाएगा, बाईस। और यहाँ पर कितना दिया दिया हुआ है, बत्तीस, कितना दिया हुआ है, बत्तीस, तो हमें लाना कितना है, बत्तीस, ठीक है। तो इस तरह से कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, ठीक है। तो कैसे क्लियर होगा, चलिए इसे हम सॉल्व करते हैं। देखिए हम क्या करेंगे, ए बी सी डी में छब्बीस अक्षर तो होते हैं ना, तो हम क्या करेंगे, इसका विपरीत करेंगे, ठीक है। तो ए हमारा किस स्थान पड़ेगा, छब्बीस, यानी का ए बी सी डी का उल्टा कर देंगे, ए बी सी डी का उल्टा करेंगे तो ए हमारा छब्बीस नंबर पड़ेगा, ठीक है। और जेड हमारा किस नंबर पड़ेगा, एक, ठीक है। और वाई हमारा किस नंबर पड़ेगा, दो, ठीक है। और यक्स किस नंबर पड़ेगा, तीन, ठीक है। और ए हमारा छब्बीस नंबर पे, ठीक है। तो हमने क्या किया, ए बी सी डी का उल्टा कर दिया, तो हमारा जेड एक नंबर पड़ा, ठीक है, वाई दो नंबर पे, यक्स तीन नंबर पर और ए छब्बीस नंबर पर। अब इसे हम सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर सही आएगा। देखिए क्या करेंगे, अब उस तरह से अगर हम सॉल्व करेंगे तो देखिए दोस्तों जी, जी और ओ हमारा किस, जी किस नंबर पे आएगा, वो हमारा बीस नंबर पे आएगा। किस नंबर पे आएगा, बीस, बीस नंबर पे आएगा। देखिए दोस्तों हमने क्या किया, ए बी सी डी का उल्टा करके ज्ञात कर रहे हैं तो हमारा जी बीस नंबर पे आ रहा है। अगर सीधा ज्ञात करते तो वो सात नंबर पे आता, ठीक है। और देखिए दोस्तों ओ किस स्थान पे आएगा, बारह, ठीक है, ओ किस स्थान पे आएगा, बारह। अब हम इसे आपस में जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, बत्तीस। देखिए कितना हो गया, बत्तीस, यहाँ पर दिया हुआ है बत्तीस, ठीक है। हमने क्या किया, ए बी सी डी का उल्टा करके इसे सॉल्व किया तो हमारा आंसर आया, ठीक है। अगर हम सीधा सॉल्व कर रहे थे तो आंसर नहीं आ रहा था, ठीक है। उसी प्रकार इसे भी सॉल्व करेंगे। देखिए दोस्तों एस एच ई का, ठीक है, एस एच ई का, इसे भी हम उल्टा ही सॉल्व करेंगे, ठीक है, क्योंकि सीधा सॉल्व नहीं कर सकते। देखिए अगर उल्टा हम सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए यस किस स्थान पड़ेगा, ये वाला यस, यस आठ स्थान पड़ेगा, ठीक है। और यच किस स्थान पर पड़ेगा, वो पड़ेगा उन्नीस, ठीक है, और उन्नीस पड़ेगा, ठीक है। और ई किस स्थान पर पड़ेगा, ई पड़ेगा हमारा बाईस, ठीक है, ई पड़ेगा हमारा बाईस। अगर देखिए दोस्त, दोस्तों अगर हम इसे सीधे तरह से सॉल्व करते हैं तो ई हमारा पाँच नंबर पड़ता, ठीक है, और एच हमारा आठ नंबर पड़ता, इस तरह से पड़ता, ठीक है। तो हमने क्या किया, इसे उल्टा सॉल्व कर रहे हैं, यानी कि ए बी सी डी का उल्टा, ठीक है। तो हम इस तरह से लिख रहे हैं। अगर हम इसे आपस में जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए जोड़ लीजिए, आठ और उन्नीस कितना होता है, सत्ताईस, सत्ताईस होता है ना। सत्ताईस और बाईस कितना होता है, उनचास होता है। कितना होता है, उनचास। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है उनचास, ठीक है, यहाँ पर दिया हुआ है उनचास। अब हम इसे, ये भी क्लियर हो गया, ये दोनों तो हमारा क्लियर होगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एस ओ एम ई का ज्ञात करेंगे। तो चलिए दोस्तों इसे भी हम सॉल्व कर लेते हैं। देखिए कैसे इसे सॉल्व करेंगे। देखिए एस ओ एम ई, ठीक है, इनके बीच हम प्लस पहले से कर देते हैं, ठीक है, इनके बीच हम पहले से प्लस कर देते हैं। ये अब क्या करेंगे, देखिए यस किस नंबर पड़ेगा, ये आठ, आठ नंबर पड़ेगा, ठीक है। और ओ, वो हमारा किस नंबर पड़ेगा, बारह नंबर पड़ेगा। उस तरह से पंद्रह नंबर पड़ता है, लेकिन हम उल्टे सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो हमारा कितना पड़ा, बारह, ठीक है। और यम किस स्थान पड़ेगा, वो पड़ेगा हमारा चौदह, ठीक है। और ई किस नंबर पड़ेगा, बाईस, ठीक है, देखिए बाईस नंबर पड़ेगा। तो हमारा ये तो क्लियर हो गया, ठीक है। अब इसे हम जोड़ लेते हैं आपस में, आपस में जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ये जोड़ेंगे तो हमारा छप्पन हो जाएगा। देखिए कैसे होगा, आठ और बारह, आठ और बारह कितना होता है, बीस होता है, ठीक है। बीस और चौदह कितना होता है, चौंतीस होता है, ठीक है। चौंतीस और बाईस कितना होता है, छप्पन होता है। तो यहाँ पर कितना आ गया, छप्पन। देखिए किस ऑप्शन में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों ये तीनों क्लियर हो गए ना। देखिए हमने इसे कैसे सोल्व किया, ए बी सी डी का विपरीत करती है, ठीक है। ए बी सी डी हमारा किस नंबर पड़ा, छब्बीस नंबर पर, और जेड हमारा किस नंबर पड़ा, एक, ठीक है। तो यह इस तरह से सॉल्व हुआ, ठीक है। यानी कि ये प्रश्न भी आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गए होंगे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तीसरे में क्या दिया, यदि ए बराबर छब्बीस और एस यू एन बराबर सत्ताईस तो सी ए टी बराबर क्या होगा। देखिए दोस्तों हमें क्या ज्ञात करना है, सी ए टी बराबर क्या होगा, और चार ऑप्शन दिए हुए इन्हीं में से एक ऑप्शन सेलेक्ट करना है। ए बराबर क्या दिया हुआ है, छब्बीस, ठीक है, और एस यू एन बराबर सत्ताईस। तो हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए दोस्तों हमने आपको बताया था ए बी सी डी इसमें विपरीत सॉल्व करना है, यानी कि देखिए जब ए छब्बीस नंबर पड़ेगा, ठीक है, ए बी सी डी में छब्बीस अक्षर ही होते हैं, ठीक है। अगर ए हमारा छब्बीस नंबर पड़ेगा तो जेड हमारा एक नंबर पड़ेगा, ठीक है, और वाई हमारा दो नंबर पड़ेगा, ठीक है, और यक्स हमारा तीन नंबर पड़ेगा। उसी प्रकार ए हमारा छब्बीस नंबर पड़ेगा, ठीक है। तो हम इसे कैसे क्लियर करें, ठीक है। देखिए ए बराबर तो हमें छब्बीस दे दिया है, ठीक है, तो एस यू एन बराबर हमें ज्ञात करना है। देखिए अगर अगर हम इसे विपरीत करके ज्ञात करेंगे तो कैसे ज्ञात करेंगे। देखिए यस हमारा किस नंबर पड़ेगा तो ठीक है, किस नंबर पड़ेगा, वो पड़ेगा आठ, ठीक है, आठ नंबर पड़ेगा, और ई हमारा छः नंबर पड़ेगा, एन हमारा तेरह नंबर पड़ेगा, ठीक है, तेरह नंबर पड़ेगा। अगर हम इसे सीधा सोल्व करते हैं तो यस हमारा उन्नीस नंबर पड़ता, ठीक है, और ई हमारा इक्कीस नंबर पर, और एन हमारा चौदह नंबर पर, ठीक है। तो अब चलिए हम इन्हें आपस में जोड़ लेंगे। अगर हम इन्हें आपस में जोड़ लेंगे तो कितना आ जाएगा, देखिए दोस्तों आठ और छः चौदह होता है, और चौदह और तेरह सत्ताईस होता है, कितना होता है सत्ताईस। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है सत्ताईस, ठीक है। तो हमने ये कंसेप्ट क्लियर कर लिया, ठीक है। अब हमें सी ए टी का क्लियर करना है। तो देखिए दोस्तों सी ए टी यानी कि देखिए सी किस नंबर पड़ेगा, चौबीस नंबर पर, ठीक है, चौबीस नंबर पर सी पड़ेगा, ठीक है। और ए हमारा किस नंबर पड़ेगा, छब्बीस, क्योंकि देखिए यहाँ पर दिया हुआ है छब्बीस ए नंबर पर, ठीक है। और टी हमारा किस नंबर पड़ेगा, वो पड़ेगा सात, ठीक, किस नंबर पर सात। तो हम इसे आपस में जोड़ लेते हैं। देखिए इसे हमने आपस में जोड़ लेंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए चौबीस और छब्बीस कितना होता है, पचास होता है, ठीक है। और पचास में अगर हम सात जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, सत्तावन। देखिए दोस्तों अगर हम इसे सीधे टाइप से ज्ञात करने तो हमारा सी तीन नंबर पड़ता और ए एक नंबर पड़ता, टी हमारा बीस नंबर पड़ता। इस तरह से हम सॉल्व करते हैं। लेकिन हमें किससे ज्ञात करना है, विपरीत ज्ञात करना है। तो सी हमारा चौबीस नंबर पर पड़ा और ए हमारा छब्बीस नंबर पड़ा और टी हमारा सात नंबर पर, और इन्हें आपस में जोड़ लिया तो कितना हो गया सत्तावन। देखिए सत्तावन किस नंबर में दिया है, ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करूंगा कि ये भी आपको प्रश्न बहुत ही आसानी से समझ में आ गए होंगे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर चार, देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार में क्या दिया है, किसी निश्चित कोड में बी ई जी बराबर ए एम और जी ओ डी बराबर छब्बीस, ठीक है, तो बी ई डबल एल किस संख्या को प्रदर्शित करेगा। यानी कि बी ई जी बराबर ए एम दिया है और जी ओ डी बराबर छब्बीस दिया है, तो हम बी ई एल बराबर बी ई डबल एल किस संख्या को प्रदर्शित करेगा, यही हमें ज्ञात करना है। देखिए दोस्तों ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो देखिए दोस्तों हम इसे बहुत ही आसान से सॉल्व करेंगे मात्र कुछ ही सेकंड में। तो चलिए दोस्तों हम इसे फटाफट सॉल्व करते हैं। देखिए क्या दिया है बी ई जी, ठीक है, इसे हम पहले छोड़ देते हैं, ठीक है, इसे हम नहीं पहले सॉल्व करेंगे, पहले इसे सॉल्व कर लेते हैं। देखिए इसे कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए ए बी सी डी में हमने आपको बताया है कि छब्बीस अक्षर होते हैं, ठीक है, उसी इसी, इसी कंसेप्ट से हम इसे क्लियर कर लेंगे, ठीक है। देखिए जी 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 ओ डी, ठीक है, जी ओ डी। देखिए अब क्या करेंगे, जी हमारा किस नंबर पड़ता है, ठीक है, वो पड़ता है सात नंबर, ठीक है, और वो हमारा कितना नंबर पड़ता है पंद्रह, ठीक है, ये पड़ता है हमारा पंद्रह और डी हमारा चार नंबर पड़ता है, ठीक है। अब इन हम इन इनको आपस में जोड़ लेंगे, क्या करेंगे, इनको आपस में जोड़ लेंगे, कितना हो जाएगा, देखिए पंद्रह सात कितना बाईस होता है, बाईस और चार छब्बीस होता है। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है छब्बीस, ठीक है। देखिए ये तो क्लियर हो गया, ठीक है। अब हमें इसे भी क्लियर करना है। देखिए अब क्या करेंगे, बी और ई जी, ठीक है, बी ई जी। देखिए बी किस नंबर पड़ेगा दो, ठीक है, और ई पाँच और जी सेवन, ठीक है। अब इसे हम आपस में जोड़ लेंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच दो सात सात चौदह हो जाएगा, चौदह हो जाएगा ना। अब देखिए ए एम बचा है, ए एम का भी हम क्या कर लेंगे, इसे ए एम, ये देखिए हमारा किस नंबर पड़ता है एक, ठीक है, और यम चौदह सॉरी तेरह, ठीक है। अब इसे आपस में जोड़ लेंगे कितना हो जाएगा चौदह। देखिए दोस्तों यहाँ पर भी चौदह है, यहाँ पर भी चौदह है। देखिए यहाँ पर चौदह होना चाहिए था, लेकिन ये क्या किया, अक्षर में लिख दिया, ठीक है, उलझाने के लिए, क्या करने के लिए, उलझाने के लिए अक्षर में लिख दिया है, और यहाँ पर चौदह होगा, ठीक है, यानी कि ए एम सही है, ठीक है, यहाँ ए एम सही है। तो हम क्या करेंगे, ये दोनों कंसेप्ट हमारा क्लियर हो गया, ठीक है। अब हमें क्या करना है, तीसरे कंसेप्ट को क्लियर करना है। देखिए दोस्तों B B E double L, यानी कि बी किस नंबर पड़ता है दो, ठीक है, और ई हमारा पाँच, ठीक है, और एल किस नंबर पड़ता है बारह, ठीक है। तो ये दोनों किस किस नंबर पर हो जाएंगे, बारह बारह।
अब हम इसे आपस में जोड़ लेंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए इसे आपस में जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, देखिए पाँच, ठीक है, और दो सात हो जाएगा, सात और बारह, ठीक है, सात और बारह कितना हो जाएगा हमारा उन्नीस हो जाएगा, ठीक है, उन्नीस हो जाएगा। उन्नीस और बारह कितना होगा, उन्नीस और बारह इकतीस हो जाएगा, कितना हो जाएगा इकतीस। देखिए किस ऑप्शन में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। देखिए दोस्तों ये तीनों कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे, हम ये आपको बहुत ही आसानी से बताए हैं, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करना। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच, देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच में क्या दिया, यदि ए बराबर एक तो पी ए टी बराबर सैंतीस दिया है तो टी ए पी बराबर ज्ञात करना है। देखिए चार ऑप्शन दिए हुए, इनमें से एक ऑप्शन हमें सेलेक्ट करना है। देखिए दोस्तों इसमें बहुत ही आसानी से सॉल्व कर लेंगे इसे। देखिए ए बराबर एक जब दिया है तो यानी कि ए हमारा एक नंबर पड़ेगा, बी हमारा दो नंबर पड़ेगा, ठीक है, सी हमारा तीन नंबर पड़ेगा। तो पी हमारा किस नंबर पड़ेगा, पी हमारा सोलह नंबर पड़ेगा, पी हमारा सोलह नंबर पड़ेगा, ए हमारा एक नंबर पड़ेगा, टी हमारा बीस नंबर पड़ेगा और इनके बीच हम प्लस कर देते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, सोलह एक सत्रह हो जाएगा और सत्रह और बीस सैंतीस हो जाएगा, यहाँ पर दिया हुआ है सैंतीस, ठीक है। तो उसी तरह इसे भी ज्ञात करेंगे। देखिए टी हमारा बीस नंबर पड़ता है, ठीक है, और ए हमारा एक नंबर पड़ता है और पी हमारा सोलह नंबर पड़ता है, यानी कि इसको जोड़ देंगे तो बीस से इक्कीस हो जाएगा और इक्कीस और सोलह कितना हो जाएगा, सैंतीस हो जाएगा, यानी कि यहाँ भी सैंतीस भरा जाएगा। देखिए किस ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, ठीक है। देखिए दोस्तों हमने आपको समझाने के लिए इतना बताया है, नहीं तो हम क्या करते हैं अपने से बहुत ही आसानी। देखिए टी हमारा बीस नंबर पड़ता, ठीक है, दिमाग ही में हम जोड़ लेते हैं, और एक एक नंबर पड़ता, ठीक है, और पी हमारा सोलह नंबर पड़ता, तो फटाक से कितना कर लेते हैं सैंतीस, ठीक है। तो देखिए तो किस ऑप्शन में दिया, ऑप्शन नंबर बी में दिया है, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों ये पांचों प्रश्न आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गए होंगे। अगर ये प्रश्न आपको समझ में आ गए हों तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही।